डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न के लिए महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि ये वीडियो है मार्च 2023 के मकर के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा मार्च का महीना मकर के लिए, क्या-क्या महत्वपूर्ण बदलाव आएंगे। जो मेरा यह राशिफल होता है वो जीवन की प्रमुख चीज़ों को लेकर होता है, जैसे कि जनरल प्रेडिक्शंस, कौन-कौन से योग बन रहे हैं, career, business, income, investment, love life, married life, student, सेहत, हर चीज़ को कवर करता हूँ और कुछ उपाय भी वीडियो के अंत में अवश्य बताता हूँ। कहाँ से देखे राशिफल, जैसा मैं कई बार बता चुका हूँ, ऑलमोस्ट हर वीडियो में ही बताता हूँ कि ये जो राशिफल होते हैं कोई भी दे, वो आपकी कुंडली का विश्लेषण नहीं होते, वो एक गाइडलाइंस होती हैं, एक सामान्य विश्लेषण होता है। तो लग्न से और चंद्र राशि से अलग-अलग नहीं बताया जा सकता। जिनको अपना लग्न पता है आप लग्न से देखिए, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जिनको लग्न नहीं पता वो अपनी चंद्र राशि से इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं मकर के लिए इस बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। जनरल प्रेडिक्शन से स्टार्ट करेंगे। लग्न को देखेंगे। लग्न पर किसी भी ग्रह का प्रभाव नहीं दिख रहा तेरह मार्च तक। तेरह मार्च के बाद मंगल का प्रभाव लग्न स्थान पे आ जाएगा, क्योंकि मंगल छठे भाव में आकर आठवीं दृष्टि लग्न पर डालेंगे और लग्न में जो राशि पड़ती है वो है मकर, और मकर मंगल की उच्च की राशि है। जब भी कोई ग्रह अपनी उच्च की राशि को देखता है, उसमें बैठता है, तो उस राशि को स्ट्रांग कर देता है, उस भाव को स्ट्रांग कर देता है। तो आपके लिए आपका लग्न ही बहुत स्ट्रांग हो जाएगा तेरह तारीख के बाद। तो कई प्रॉब्लम्स आपकी मंगल की इस आठवीं दृष्टि के द्वारा दूर होगी। मंगल अपने आप में प्रॉपर्टी के कारक है। मंगल आपके लिए चौथे घर के स्वामी है। चौथा घर भी प्रॉपर्टी को डिनोट करता है। तो अगर प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे या प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करना चाह रहे थे, वो तेरह मार्च के बाद हो सकती है। मंगल क्योंकि छठे स्थान में है जो लीगैलिटी दिखाता है, तो कोई लीगल आपका मसला चल रहा था प्रॉपर्टी को लेकर, कोई वाद विवाद चल रहा था, वो भी सॉल्व हो सकता है। इसके साथ ही क्योंकि मंगल लाभ स्थान के भी स्वामी है, तो आपकी इनकम भी बढ़ेगी तेरह मार्च के बाद, जैसे ही मंगल का प्रभाव आपके लग्न पर आना शुरू हो जाएगा। तो मंगल तेरह मार्च के बाद आपके जीवन में बहुत बदलाव लाने वाले हैं, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी शनिदेव अस्त चल रहे थे फरवरी से, तो आपकी सेहत भी बिगड़ी होगी, आपका धन भी थोड़ा कम हुआ होगा, धन का लॉस हुआ होगा और जीवन में थोड़ा उथल पुथल आ गया होगा, क्योंकि जब भी लग्न के स्वामी अस्त होते हैं तो प्रॉब्लम्स बढ़ती ही हैं। अब शनिदेव अस्त हुए तो सबकी कुंडली में उनका अपना अपना स्थान होगा, लेकिन आपके लिए स्पेशली मकर के लिए वो लग्न के स्वामी हैं, इसलिए जीवन में अस्थिरता आई होगी। पाँच या छः मार्च को जब शनिदेव उदय हो जाएंगे वापस, तो जो अस्थिरता आई थी वो भी कम हो जाएगी। एक और कारण है जिसकी वजह से फरवरी के अंत से मार्च की शुरुआती समय तक आपके जीवन में बहुत अस्थिरता रहेगी या रही होगी। कारण क्या है? केंद्र जो भाव है एक चार सात दस, इसमें राहु केतु को छोड़कर कोई भी ग्रह नहीं था। चंद्रमा खैर आते जाते हैं, लेकिन उनको मैं कंसीडर नहीं कर रहा। राहु और केतु को छोड़कर कोई भी बड़ा ग्रह, कोई भी और ग्रह केंद्र में नहीं था, इसीलिए जीवन में बहुत अस्थिरता चल रही होगी, क्योंकि जो केंद्र भाव हैं कुंडली के वो स्थिरता देते हैं, उनको विष्णु स्थान भी कहा जाता है। लेकिन जैसे ही बारह मार्च को शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, आपके जीवन में दोबारा स्टेबिलिटी आना शुरू हो जाएगी। शुक्र और राहु की युति चौथे घर में होगी, ये भी प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। और क्योंकि राहु एक ऐसे ग्रह हैं जो शुक्र के कंट्रोल में आ जाते हैं, क्योंकि शुक्र दैत्य गुरु हैं और राहु दैत्य हैं, तो ये भी बता रहा है कि आपके घर में भी कुछ ना कुछ लाभ आ सकता है। क्योंकि जो शनिदेव है वो अस्त आपके दूसरे घर में हुए थे और दूसरे घर के स्वामी भी हैं। हो सकता है फरवरी में धन का बहुत लॉस हुआ हो और आपका अपनी वाणी के कारण भी कुछ लोगों से आपकी दूरियां आ गई हों, उन सब चीज़ों में भी आपको सुधार देखने को मिलेगा। सूर्य तीसरे भाव में आ जाएंगे और वहाँ पे अच्छा रिजल्ट देते हैं। साहस और पराक्रम पंद्रह मार्च के बाद जैसे ही सूर्य का राशि परिवर्तन होगा तब भी बढ़ेगा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि बुध उनके साथ आकर नीच के हो जाएंगे, तो थोड़ा सा अपने कम्युनिकेशन पर आपको इस महीने भी ध्यान देना है। अगर ओवरऑल देखूं तो ये महीना आपके लिए ठीक ठाक दिख रहा है। जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा चीज़ें अच्छी होंगी। केतु दसवें में बैठे रहेंगे। अगर जॉब छोड़ने का बार बार मन में आ रहा है तो अपने मन को थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा। कुछ विशेष योगों की बात करते हैं जो आपके लिए इस महीने बन रहे हैं। केदार योग बनेगा, नाभस योग होता है, ये पैसे के लिए आपके लिए अच्छा बन रहा है। महीने के शुरुआती भाग में वसुमती योग बन रहा है, ये भी पैसे के लिए अच्छा है। और राजलक्ष्मी योग भी बना रहेगा आपके लिए सोलह तारीख तक। तो ये सारे योग आपके जीवन में बहुत स्थिरता और बहुत पैसा देकर जाने वाले हैं। इस महीने के पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हो सकते हैं? एक मैच्योरिटी आपके पूरे व्यक्तित्व में आएगी। कुछ उलझने जो बहुत लंबे समय से तंग कर रही थी उनका सॉल्यूशन मिलेगा। एक फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी आपके पूरे व्यक्तित्व में और कई मुश्किल सी चीज़ों को भी आप बहुत सरलता के साथ सॉल्व कर लेंगे। पैसा अवश्य आते हुआ दिख रहा है इस महीने, क्योंकि धन स्थान के स्वामी शनिदेव बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे जैसे ही वो अकेले हो जाएंगे पंद्रह सोलह तारीख के बाद। और इसके साथ ही एक उत्साह आपके जीवन में बहुत बढ़ेगा और जब व्यक्ति के जीवन में उत्साह बढ़ता है वो कई ऐसी चीज़ें कर लेता है जो उसको अपने जीवन के पथ पर वापस ले आती है और आगे बढ़ाती है। कई कार्य आपके लोगों की सहायता से, किसी की सहायता से इस महीने में पूर्ण हो सकते हैं। नकारात्मक क्या हो सकता है? कोई बहुत ऐसा कार्य जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन उसमें आपने डिले कर दिया अपनी तरफ से, ऐसा नहीं कि कोई बाहरी तत्व के कारण, अपने कारण ही उसको इग्नोर करेंगे, डिले करेंगे और वहाँ पे काम आपका बिगड़ सकता है। दूसरा, पर्सनल लाइफ में कई चीज़ों को लेकर भ्रमित रहेंगे और इसके साथ ही किसी से मनमुटाव होता है और उसको ना सुलझाना, स्पेशली यदि कोई व्यक्ति करीब का है, ये भी आपके लिए कुछ नकारात्मक पॉइंट्स इस महीने लेकर आ सकता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। ओवरऑल यही कहूँगा कि महीना जैसे आगे बढ़ता जाएगा वैसे ही आपके लिए अच्छा होता जाएगा। करियर की तरफ चलते हैं। सबसे पहले दसवें स्थान को ही देखेंगे। केतु अकेले बने रहेंगे वहाँ पे। जब अकेले होते हैं राहु केतु केंद्र या त्रिकोण में तो राजयोग देते हैं, तो ठीक चल रहा होगा करियर में, लेकिन क्योंकि वो केतु हैं तो जैसा मैं पहले भी शायद बता चुका हूँ कि मन में जॉब छोड़ने का बहुत आ रहा होगा कि जॉब छोड़ देते हैं, कुछ और कर लेते हैं। देखिए, केतु के अकेले दसवें घर में रहने के कारण है। अगर ऐसा मन में बार बार आ रहा है तो उस सोच पर थोड़ा विराम लगा दीजिए। स्पेशली अगर आप, आप उस आर्थिक स्थिति में नहीं है कि जॉब छोड़कर कुछ और कर लिया जाए या कुछ आपको ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करेगा। अगर आप ऐसी स्थिति में हैं कि अगर आप जॉब छोड़ देते हैं तो आर्थिक स्थिति से कुछ इम्पैक्ट नहीं होगा तो आप विचार कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि केतु का प्रभाव है तो कई लोगों के मन में इस समय जॉब क्विट करने के बारे में आ रहा होगा, थोड़ा सा इस विचार पर धैर्य रखिएगा। जहाँ तक दसवें भाव के स्वामी की बात है वो है शुक्र, और वो बारह तारीख तक उच्च के रहेंगे और उसके बाद वो राहु के साथ आ जाएंगे। और राहु के साथ जब शुक्र आते हैं तो प्रभाव अच्छा देते हैं, क्योंकि एक दैत्य गुरु हैं और एक दैत्य हैं, तो इन दोनों का साथ अचानक से जीवन में खुशियां लाता है। और क्योंकि राहु की बात कर रहे हैं तो वह लोग जो किसी एमएनसी में काम करते हैं या वह लोग जो देश से बाहर जॉब प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए ये महीना खास कर से बहुत अच्छा रहने वाला है। उनको अचानक से कोई अच्छी जॉब का ऑफर मिल सकता है। इसके साथ ही लग्न के स्वामी शनिदेव की दृष्टि भी शुक्र पर बनी रहेगी जैसे ही उनका राशि परिवर्तन होगा, क्योंकि उनकी तीसरी दृष्टि आ जाएगी। और क्योंकि वो लग्न के स्वामी हैं और धन स्थान के भी स्वामी हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र में आपका धन भी बढ़ता हुआ दिख रहा है। और देखिए, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ हो रही है, अर्थ त्रिकोण दो छः दस, अर्थ त्रिकोण में आपके लिए इस महीने तीन पाप ग्रह रहेंगे, शनि, मंगल और केतु। मंगल तेरह तारीख को आ जाएंगे छठे में, शनि दूसरे में है ही, केतु दसवें में है ही। तो व्यक्ति को बहुत कॉम्पिटिटिव बना देते हैं। व्यक्ति की जो उलझनें होती हैं वो दूर होने लग जाती हैं और व्यक्ति बहुत आगे तेजी से बढ़ता है। तो जैसे ही मंगल का राशि परिवर्तन होगा आपके लिए और आपके अर्थ त्रिकोण बहुत एक्टिवेट हो जाएंगे, यानी कि आपके करियर में अचानक से आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और एक जो कॉम्पिटिटिव स्पिरिट होती है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। तो ये महीना करियर के हिसाब से मुझे अच्छा दिख रहा है।
पॉजिटिव क्या हो सकते हैं इस महीने के? संबंध सुधरेंगे कलीग्स के साथ, आप अपने आप को लो नहीं फील करेंगे, आपको ये नहीं लगेगा कि हाँ मैं कुछ नहीं कर सकता, बल्कि उत्साह रहेगा, कुछ करने की उत्सुकता रहेगी, हर चीज़ को अच्छी तरह से हैंडल कर लेंगे और आपके व्यक्तित्व में एक अट्रैक्शन रहेगा। और जो मैंने कॉम्पिटिटिव स्पिरिट का बात कही वो तो दिख ही रही है, वो हर चीज़ पर एक अच्छा इम्पैक्ट डालेगी। नेगेटिव क्या हो सकता है? कुछ ऐसे दिन आ सकते हैं जहाँ पे बहुत लेजी हो जाएंगे विदाउट एनी पर्टिकुलर रीज़न। ऐसा नहीं कि बहुत मेहनत कर रहे हैं या सोए नहीं, कार्य क्षेत्र में लेजीनेस आ जाएगी, वहाँ पे गलतियाँ हो सकती हैं। उसके साथ ही अपने आप को दिखाने के चक्कर में लोगों के सामने कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ वो कर सकता हूँ, वहाँ पे गड़बड़ हो सकती है। और महत्वपूर्ण समय का लाभ ना उठाना भी आपके लिए इस महीने बहुत महंगा पड़ सकता है। अगर आप मीडिया से जुड़ा, इंटरनेट से जुड़ा, गारमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा, फूड इंडस्ट्री से जुड़ा या फिर एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं, ये महीना ओवरऑल आपके लिए अच्छा रहेगा। बिजनेस की तरफ चलते हैं। बिजनेस के लिए ये महीना ओवरऑल कहूँ तो अच्छा ही दिख रहा है। कारण क्या है कि जो सप्तम भाव है बिजनेस के लिए देखा जाता है और वहाँ से अष्टम में शनि सोलह तारीख के बाद अकेले हो जाएंगे और शनि क्योंकि धन स्थान के स्वामी है तो बहुत अच्छा प्रभाव आपको धन के हिसाब से आपके बिजनेस में देना शुरू हो जाएंगे। उसके साथ ही सप्तम भाव से दसवें में राहु और शुक्र की युति हो जाएगी बारह तारीख को, तो ये भी आपके लिए अच्छा है क्योंकि जो बिजनेस में इससे पहले रुकावटें आ रही थी, ये राहु और शुक्र की युति जो आपके सप्तम से चौथे स्थान में, सप्तम से दसवें स्थान में होगी, लग्न से चौथे में, ये आपके बिजनेस में आपको बहुत अच्छा प्रभाव देके जाएगी। थोड़ा सा जो चिंता की बात हो सकती है वो ये है कि मंगल जो कि आपके लाभ स्थान के स्वामी है वो सप्तम से बारहवें में आ जाएंगे, यानी कि लग्न से छठे में। तो ये जो समय है तेरह मार्च से लेकर सत्रह अठारह मार्च तक का, यहाँ पर आपके खर्चे अचानक से बढ़ सकते हैं, थोड़े लॉसेस भी हो सकते हैं। तो इस समय को यदि आपने थोड़ा संभाल लिया, इस समय में आपने तो कुछ ज़्यादा गड़बड़ नहीं करी, अपने खर्चों को कंट्रोल कर लिया, लॉसेस नहीं होने दिए, तो ओवरऑल जो ये महीना है आपके लिए वो अच्छा ही जाता हुआ दिख रहा है। बिजनेस में स्थिरता आएगी, बिजनेस में पैसा आएगा और बिजनेस में कुछ नया करने का मौका भी आपको इस महीने प्राप्त हो सकता है। तो महीना शुभ है। पॉजिटिव्स क्या हो सकते हैं इस महीने के? आपको गाइडेंस कहीं से प्राप्त हो सकती है, आपको कहीं से बहुत अच्छे आइडियाज़ आ सकते हैं। आप मार्केट को लेकर बहुत अवेयर हो जाएंगे कि मार्केट में क्या-क्या ट्रेंड चल रहा है। जो चीज़ें रुक रही थी, पोस्टपोन हो रही थी, उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। मैच्योरिटी आपके पूरे व्यक्तित्व में आएगी और इसके साथ ही आपकी इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी बिजनेस में। नेगेटिव क्या हो सकता है? अपनों से धोखा मिल सकता है, हो सकता है कोई आपका दुश्मन इस महीने आपका नुकसान कराने में सफल हो जाए और इसके साथ ही सही जगह पर खर्चा ना करना।
एक होता है कि खर्चे बढ़ ही रहे हैं, आ, उनको कंट्रोल नहीं कर सकते, देना ही पड़ेगा कहीं पे पैसा। एक होता है कि हमें दिख रहा है कि चलो यहाँ पे पैसा बचा लेते हैं, अगले महीने करा लेंगे, थोड़ी कंजूसी जब हम कर जाते हैं और वो कंजूसी इस महीने आपके लिए भारी पड़ सकती है। तो जहाँ पे आपको लगे कि पैसा खर्च करना अनिवार्य है, वहाँ पे पैसा नहीं करा खर्च, तो आपके लिए कुछ महंगा पड़ सकता है। ओवरऑल देखो तो महीना ठीक है, थोड़ा सा जो समय मैंने बताया मंगल का राशि परिवर्तन जो सप्तम से बारहवें में होगा, वहाँ पर थोड़ा ध्यान रखेंगे तो महीना अच्छा जाएगा। अगर आप दवाइयों से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, अगर आप पेंटिंग से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, इंटीरियर से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, एनिमल जानवरों से जुड़ा कुछ आपका बिजनेस है, एनिमल प्रोडक्ट से जुड़ा कुछ बिजनेस है, या फिर इंटीरियर से जुड़ा कुछ बिजनेस है, तो आपके लिए पूरा महीना काफ़ी अच्छा रहेगा। चलते हैं इनकम इन्वेस्टमेंट एक्सपेंसेस की तरफ। पहले इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं। शुरुआती दस दिन अच्छे हैं, लेकिन जल्दबाजी नहीं करनी। जो बीच के दस दिन हैं महीने के, यहाँ पे बहुत पेशेंस से काम लेना है। यहाँ पे भी यही लग रहा है कि इम्पल्सिव होकर कुछ इन्वेस्ट कर देंगे और नुकसान देगा। जो अंतिम दिन है आपके लिए महीने के बीस तारीख के बाद के, वो शुभ दिख रहे हैं, वहाँ पे कंट्रोल्ड वे में आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा। जहाँ तक इनकम की बात है, जैसा मैंने शुरू में कहा था कि धन स्थान के स्वामी अस्त रहेंगे पाँच छः तारीख तक, तब तक थोड़ा प्रॉब्लम आ सकती है धन के संबंध में, उसके बाद चीज़ें अच्छी होनी शुरू हो जाएंगी। जो लाभ स्थान के स्वामी हैं आपके मंगल, वो भी छठे स्थान में आ जाएंगे और अपने स्थान से यानी कि ग्यारहवें स्थान से अष्टम में रहेंगे, तो अचानक से इनकम बढ़ सकती है। लेकिन क्योंकि वो लग्न से छठे में है तो हाँ, इस महीने पैसा तो कमा सकते हैं, लेकिन उतनी आसानी से कुछ नहीं होगा। इस महीने पैसा कमाने के लिए आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी, एफर्ट्स बहुत ज़्यादा डालने पड़ेंगे। धन के योग तो बन रहे हैं लेकिन बहुत स्ट्रांग नहीं है, इसलिए धन कमाने के लिए एफर्ट्स ज़्यादा डालने पड़ेंगे। जहाँ तक खर्चों की बात है, खर्चे थोड़े इस महीने बढ़ेंगे। बारहवें स्थान के स्वामी एक तो तीसरे स्थान में है ही, इसके साथ ही जब मंगल का प्रभाव आपके लग्न पर आना शुरू हो जाएगा तो वहाँ से भी आपके खर्चे थोड़े बढ़ना शुरू हो जाएंगे। इस महीने दवाइयों पर, अस्पताल के चक्करों पर बहुत खर्चा होगा। इस महीने घर के किसी सदस्य के कारण खर्चा हो सकता है, उसकी सेहत के कारण, उनकी सेहत के कारण। यात्रा पर खर्चा अवश्य होगा। और ऐसा भी लग रहा है कि इस महीने काफ़ी सोशल इवेंट्स में भी आपको जाना पड़ेगा, और जब भी हमें किसी सोशल इवेंट्स में जाना पड़ता है तो खर्चे अपने आप ही बढ़ जाते हैं, वो कपड़ों को लेकर हो या किसी और चीज़ को लेकर हो। तो इन सब चीज़ों पर बहुत खर्चा होता हुआ दिख रहा है। अगर आपके बच्चे हैं तो उन पर भी अत्यधिक खर्चा हो सकता है, और अगर आपके घर में पेट्स हैं, डॉग है, कैट है, जो भी है, उनके कारण भी इस महीने थोड़ा खर्चा ज़्यादा आपका अवश्य होगा। तो ये महीना पैसा थोड़ा मुश्किल से आएगा, खर्चा थोड़ा ज़्यादा होगा। लव एंड रिलेशनशिप की बात करते हैं। जहाँ तक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात है, महीना बहुत अच्छा तो नहीं दिख रहा। आ, ऐसा लग रहा है कि बातचीत तो शायद नहीं चालू हो पाए दोबारा, लेकिन आपको ये समझ आ जाएगा कि शायद यहाँ पे अब और बात नहीं बन सकती, अब it's time to move on. तो मुझे ऐसा लग रहा है कि भले ही आपकी नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन जो है, जो बातचीत बंद हो गई थी वो ठीक ना हो, लेकिन आपको ये समझ आ जाएगा कि अब आगे बढ़ना है और ये भी आपके लिए शुभता ही दिख रही है। जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात है, उसकी भी संभावना थोड़ी कम दिख रही है। ऐसा हो सकता है कि जिस समय शुक्र और राहु की युति होगी, यानी कि महीने के बीच के भाग में बारह तेरह तारीख के आसपास, तो एक फिजिकल अट्रैक्शन किसी के प्रति हो सकता है, फिजिकल लेवल पर थोड़ा चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। लेकिन जब हम रिलेशनशिप की बात करते हैं तो वहाँ पे हर चीज़ इन्वॉल्व होती है, फिजिकल के साथ साथ रोमांटिक, इमोशनल, उसकी कमी थोड़ी इस महीने दिख रही है। तो आ, मुझे नहीं लग रहा कि इस महीने भी रिलेशनशिप स्टार्ट आपका हो सकता है, चांसेस उसके थोड़े कम हैं। जहाँ तक रिलेशनशिप की बात है, यानी कि जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए मिला जुला सा दिख रहा है। पहले तो शुक्र उच्च के रहेंगे। शुक्र की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि पंचम के स्वामी हैं। शुक्र बारह तारीख तक उच्च रहेंगे, सब कुछ ठीक रहेगा। लेकिन पंचम भाव में मंगल रहेंगे तो लड़ाई झगड़े तो आपके ऑलरेडी हो रहे होंगे, लेकिन फिर भी उतना नेगेटिव प्रभाव नहीं आ रहा होगा। थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है जब शुक्र चौथे घर में आ जाएंगे, यानी कि पंचम से बारहवें में, और राहु के साथ आ जाएंगे तो किसी और व्यक्ति के कारण आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ सकती है, जिसको हम आजकल की भाषा में कहते हैं थर्ड पार्टी सिचुएशन। उसके कारण आपके रिलेशनशिप में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। उस समय को थोड़ा आपने संभाल लिया तो फिर रिलेशनशिप आपका ठीक ठाक सा रहेगा। इस महीने के पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हैं? एक पर्सपेक्टिव आपका दोनों का ही चेंज होता हुआ दिख रहा है। एक दूसरे को समझने का प्रयास अवश्य किया जाएगा। प्रॉब्लम भी आती है उसको धीरे धीरे करके सॉल्व कर लिया जाएगा और एक दूसरे को छोड़ने का मन नहीं करेगा। भले ही लड़ाई झगड़े भी होते हैं, कुछ नेगेटिव चीज़ें भी आती हैं, लेकिन ऐसा होता है ना कि कुछ लोगों का एकदम ब्रेकअप का मन कर जाता है कि चलो थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई छोड़ दिया। लेकिन ये वो महीना दिख रहा है जहाँ पे दोनों ही तरफ से ये एफर्ट लगाए जाएंगे कि प्रॉब्लम्स आती भी हैं तो उनको सॉल्व कर लेना है, और विश्वास आप दोनों के बीच में ही बहुत बढ़ेगा। जहाँ तक नेगेटिव पॉइंट्स की बात है, जो मैंने राहु की बात करी, डिस्ट्रैक्शन थोड़े आ सकते हैं उस समय पे, महीने के मध्य भाग में। आप अचानक से कुछ ऐसा कह देंगे या कर देंगे जो आपके पार्टनर बिल्कुल बिल्कुल एंटिसिपेट नहीं कर रहे होंगे, उसके कारण प्रॉब्लम आ सकती है। और अति उत्साहपन, being too much over excited, ये भी आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। तो इन सब चीज़ों पर ध्यान दीजिए। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। मैरिड लाइफ के लिए सप्तम भाव को देखा जाता है। आ, देखिए, सप्तम से अष्टम में इस महीने के सोलह तारीख तक या पंद्रह सोलह तारीख तक तीन ग्रह रहेंगे।
तो जब भी किसी भी भाव से अष्टम में इतना कुछ हलचल होती है तो उस चीज़ में अस्थिरता आ जाती है। तो पंद्रह सोलह तारीख तक का जो समय है वो मैरिड लाइफ के लिए अस्थिर रहेगा। विश्वास की कमी भी होगी, वाणी की कटुता भी होगी और थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स रहेंगी। जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा, जब शनिदेव अकेले रह जाएंगे अष्टम में, सप्तम से अष्टम में, लग्न से दूसरे में, उसके बाद चीज़ें थोड़ा ठीक होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन तब तक का समय आपकी मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छा नहीं है। उतार चढ़ाव आएंगे, इन लॉस के कारण प्रॉब्लम्स ऑलरेडी आ रही होंगी और इस महीने वो थोड़ा और एग्जैजरेट हो सकती हैं। और जैसा मैंने कहा, वाणी के कारण भी प्रॉब्लम्स और बढ़ेंगी। तो ये महीना, ये मान लीजिए कि महीने का जो मध्य भाग से, जो पहला मध्य भाग है, ये प्रॉब्लमेटिक रहेगा। उसके बाद चीज़ें काफ़ी हद तक ठीक होना शुरू हो जाएंगी। ये जो महीना है, इसकी एक पॉजिटिव बात एक और अच्छी दिख रही है मुझे, वो ये है कि शुक्र केंद्र में आ जाएंगे और राहु के साथ आ जाएंगे, और जो जहाँ पे उनकी युति हो रही है वो सप्तम से दसवां स्थान है। यानी कि ये दिखा रहा है कि एक आकर्षण, एक अट्रैक्शन आप दोनों के बीच में बना रहेगा और उसके कारण क्या होगा कि कुछ उलझने आती भी हैं, उनको भी दोनों मिलकर सुलझा लेंगे। तो ये महीना मिक्स सा दिख रहा है मैरिड लाइफ के लिए। पहला हाफ थोड़ा मुश्किल रहेगा, दूसरा हाफ थोड़ा आसान रहेगा। पॉजिटिव्स क्या हो सकते हैं इस महीने के? पुरानी गलतियों से आप सीखेंगे, पुरानी चीज़ों पर ज़्यादा बहस नहीं होगी। ऐसा लग रहा है कि दोनों ही मूव ऑन करने के बारे में सोचेंगे। इसके साथ ही एक अनप्रैक्टिकलिटी भी ख़त्म होती हुई दिख रही है। जो एक अनप्रैक्टिकल अप्रोच हो गई थी, जो एक्सपेक्टेशंस अनप्रैक्टिकल हो गई थी, वो चीज़ें कम होती हुई दिख रही हैं। और जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा, फिजिकल लेवल पर भी एक आकर्षण बढ़ेगा, फिजिकल इंटीमेसी बढ़ेगी, उसके कारण भी चीज़ें ठीक हो सकती हैं और एक दूसरे की लाइफ में काफ़ी इन्वॉल्वमेंट दिखाना शुरू कर देंगे। नेगेटिव क्या हो सकता है? कभी-कभी आपको लगेगा कि आपके लाइफ पार्टनर आपको पसंद नहीं करते और उसके कारण मनगढ़ंत सी बातें आप अपने मन में बना लेंगे और वो जो सोच है वो आपको नेगेटिव डायरेक्शन में लेके जाएगी। अकेलेपन का एहसास आपको बहुत रहेगा, उसके कारण भी कभी-कभी कुछ नेगेटिव कह सकते हैं, कर सकते हैं। और इसके साथ ही ऐसी बातें या ऐसे आरोप अपने पार्टनर, लाइफ पार्टनर पे लगाना जिसके वो जिम्मेदार नहीं है, लेकिन आवेग में आकर, गुस्से में आकर कुछ ऐसा बोल देना जो शायद सच ना हो, वो भी आपके लिए इस मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम, इस महीने मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स की बात करते हैं, पहले एग्जाम्स की बात करेंगे। महीने के शुरुआती दस दिन बहुत अच्छे नहीं दिख रहे, यहाँ पे प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जो बीच के दस दिन है यहाँ पे अच्छे दिख रहा है सब कुछ, लेकिन ऑर्गेनाइज्ड वे में रहिएगा। जो महीने के अंतिम दस दिन है, यदि यहाँ पे आपको सफल होना है तो आपको बहुत सारे बदलाव लाने पड़ेंगे। पंचम भाव स्टूडेंट्स का होता है, पंचम भाव में मंगल रहेंगे जो लाभ स्थान के स्वामी हैं। तो तेरह मार्च तक का समय तो आपके लिए अच्छा दिख रहा है और पंचम के स्वामी भी उच्च के बारह तारीख तक रहेंगे, तो ये समय बहुत अच्छा दिख रहा है। इसके बाद समय नकारात्मक नहीं होगा क्योंकि शुक्र की राहु के साथ युति हो रही है। जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाना चाहते थे उनके लिए समय बहुत अच्छा है, उनको वीज़ा आदि मिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इमिग्रेशन में कोई प्रॉब्लम आ रही थी दूर होगी। नेगेटिव क्या हो सकता है कि आपका मन बहुत भ्रमित हो जाएगा, एकाग्रता की कमी हो जाएगी क्योंकि शुक्र राहु के साथ आ रहे हैं, तो उन चीज़ों पर ध्यान जाएगा जिनका पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं है, तो उसके कारण 12 मार्च के बाद प्रॉब्लम हो सकती है। अदरवाइज ये महीना ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है। इस महीने में पॉजिटिव क्या हो सकता है, अगर आप जॉब ढूंढ रहे थे, पार्ट टाइम हो फुल टाइम हो, प्राप्त होगी। कई कार्य आपके पूर्ण होंगे और आपको कई लोगों से कुछ सीखने को भी मिलेगा। तो ये महीना स्टूडेंट्स के हिसाब से मुझे अच्छा ही दिख रहा है। सेहत की बात करते हैं, पाँच या छः तारीख तक तो सेहत थोड़ी ख़राब रहेगी, ऑलरेडी फरवरी में ही चल रही होंगी क्योंकि जैसे मैंने कहा लग्न के स्वामी अस्त थे। उसके बाद धीरे धीरे करके सुधार होगा, लेकिन फिर भी इस महीने गले के रोग, एसिडिटी, हाई बीपी, नसों के रोग बहुत तंग करेंगे। महीने के जो शुरुआती दस दिन है यहाँ पे नसों की प्रॉब्लम और लोअर बैक की दर्द। बीच के जो दस दिन है यहाँ पर थायराइड की प्रॉब्लम यदि है, हार्मोनल डिसऑर्डर्स और स्लीप डिसऑर्डर्स। जो महीने के अंतिम दस दिन है या तो बीस तारीख के बाद के जो दिन है, यहाँ पर आपको स्लीप डिसऑर्डर्स बने रहेंगे, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम तंग करेगी और मानसिक कोई विकार ऑलरेडी है आपको तो वो थोड़ा तकलीफ आपको ज़्यादा देगा। उपाय की बात करते हैं, महीने के शुरुआती किसी दिन या फिर महीने के पहले शनिवार या मंगलवार को आपको हनुमान मंदिर जाना है और चार सरसों के तेल के दिए अर्पण करने हैं बजरंगबली को। हर दिए में आपको कुछ काली राई के दाने, सरसों के दाने, काली सरसों के दाने डालने हैं और फिर वहाँ बैठकर आपको बजरंग बाण का चार बार पाठ करना है और फिर उसी मंदिर के पुरोहित जी को कुछ दक्षिणा देकर आनी है। ये उपाय आप कर लेंगे, आपके लिए महीना अच्छा ही जाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगली वीडियो में आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए।